अंदाज अपनापना के सीकुल की शूटिंग कब से शुरू होने वाली है? क्या अंदाज अपनापना का सीकुल बिना आमिर और सल्मान के बन पाएगा? शूटिंग के दोरान आमिर और सल्मान में बातें क्यों नहीं होती थी? जी हाँ दोस्तों एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है हमारे चैनल पॉलिक्राद स्टूडियोज की इस नई अपडेट में आमिर खान और सल्मान खान स्टारर अंदाज अपना अपना को फिल्म इंडिस्टी की आइकॉनिक क्रिशन्स में से एक माना जाता है फिल्म में सल्मान ने प्रेम का और आमिर ने अमर का रोल निभाया था दोनों ने अपनी कॉमेडी से दर्शकों को खूम हसाया था फिल्म बॉक्स आफिस पर सुपरिट साबित हुई थी क्रूटिक्स ने फिल्म की कहानी को पसंद किया था हाली में रिपोर्ट्स के आधार पर बताया जा रहा है कि फिल्म के मेकर्स का सीकुल बनाने की तैयारी है ऐसा भी बताया जा रहा था कि सीकुल में रेड़ बीड सिंग और वरून धबन को कास्ट किया जाएगा डेकान क्रोनिकल के साथ इंटर्विव के दोरान फिल्म के राइटर दिलीप शुकला ने बताया कि अभी फिल्म की कहनी पर काम चल रहा है उन्होंने कहा कि वो अभी फिल्म की सीकुल की कहनी लिख रहे हैं और ये आसान काम नहीं है उन्होंने आगे कहा कि मैं सीकुल को पहली फिल्म की अपेक्षा ज्यादा आकरशित बनाने का प्रयास कर रहा हूँ इसके अलावा दिलीप ने कहा कि अंदाज अपनापना कि सीकुल में सल्मान और आमिर के बिना संभव नहीं है फिल्म में तीन नई स्टार कास्ट के साथ दोनों नजर आएंगे बताने कि ये फिल्म 1994 में रिलीज हुई थी इसमें सल्मान खान और आमिर खान के अलावा करिश्मा कपूर, रवीना टंडन, परेश, रावल, शक्ती कपूर जैसे स्टार्स ने काम किया था फिल्म का निडरेशन राजकुमार संतोसी ने किया था गौर तलवे की आमिर खान इंदन बॉलिवुड में लाल सिंग चड़ा की तैयारी में जुटे है ये हॉलिवुड की फॉरस्ट गम की हिंदी रिमिक है इस फिल्म के लिए आमिर खान एक बार अपना वजन घटा रहे है इसके अलावा सल्मान खान की बात करें तो वो दबंग 3 में बिजी है ये फिल्म इसी साल 19 दिसम्मर को रिलीज होगी इस फिल्म में रणबीर सिंग और वरुन धबन को कास्ट किया जाएगा लेकिन इनके अपोजिट किन किन एक्ट्रिस को साइन किया जाएगा इस बात पर कोई खुलासा नहीं किया गया है फिल्म अभिनेत्री रवीना टंडन ने हिंदुस्तान टाइम्स को दिये एक इंट्रिव्यू में फिल्म अंदाज अपना-पना की शूटिंग का अनुभव बताया उन्होंने कहा कि इस फिल्म की शूटिंग के दौरान सल्मान और आमिर खान में जगड़ा चल रहा था और दोनों भी एक दूसरे से बिलकुल बात नहीं करते थे वहीं यही हाल फिल्म अभिनेत्री करिश्मा कपूर और रवीना टंडन का भी था और वो दोनों भी एक दूसरे से बात नहीं कर रहे थे इस बारे में बताते हूँ रवीना टंडन ने कहा जब हम शूटिंग कर रहे थे तब ये बड़ा मज़ेदार था हम मैंसे कोई भी एक दूसरे से बात नहीं करता था सबके आपस में जगने चल रहे थे आमिर और सल्मान एक दूसरे से बात नहीं कर रहे थे करिश्मा और मैं आपस में बात नहीं करते थे और ना ही सल्मान और राज जी भी बात कर रहे थे मुझे नहीं पता कि ये फिल्म कैसे बनी लेकिन ये दर्शाता है कि हम अच्छे कलाकार हैं सल्मान और आमिर ने करिश्मा और मुझे एक साथ लाने की कोशिश की फिल्म की क्लाइमेक्स में एक सीन है जहां करिश्मा और मैं एक खंबे से बंधे हैं इस पर राज जी ने कहा था जब तक हम एक दूसरे से बात नहीं करते तब तक वो हमें नहीं छोड़ेंगे ये सब वाक़े बहुत मज़ेदार था मुझे याद है सीम की शूटिंग के दोरान हम सभी वास्तब में बहुत हंसे थे क्योंकि डायलग बहुत हंसाने वाले थे कि शूटिंग आज भी है रवीरा ने यह भी कहा कि आमिर की तुलना में सल्मान के साथ उनकी बहतर दोस्ती है तो दोस्तों आपको क्या लगता है अंदाज अपना-पना में जैसा कि आमिर और सल्मान ने दर्शकों को खूब हसाया था खूब इंटर्टेन किया था क्या वैसा ही रणवीर सिंग और वरुन धवन कर पाएंगे आपको क्या लगता है आपकी क्या राय है आप हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताएं लाइक और शेयर करना बिल्कुल न भूलें और देखते रहे हमा कर दो